हेलो एवरीवन, Bhawna'S Rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज मैंने बनाए हैं पोटली वाले समोसे, जो काफ़ी टेस्टी हैं, काफ़ी क्रिस्पी हैं, खाने में बहुत अच्छे हैं। और इसके साथ मैंने बनाई है मोमोज़ वाली चटनी। तो एक बार आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही इजी रेसिपी है और काफ़ी टेस्टी रेसिपी है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने सारी वेजिटेबल्स को कट करके रखा है। तो इसमें मैंने शिमला मिर्च, गाजर, बीन्स कट कर लिया है, लहसुन थोड़े से कट कर लिया है, एक टुकड़ा अदरक का लिया है, एक प्याज लिया है और मैंने इसमें 200 ग्राम पनीर लिया है। पनीर की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से बढ़ा घटा सकते हैं। फिर मैंने कढ़ाई में ऑयल डाल दिया टू टेबल स्पून। इसमें मैंने लहसुन डाल के उसे लाल कर लिया। इसके बाद मैंने इसमें प्याज डाल दिया। प्याज डालने के बाद मैंने इसमें अदरक डाला है। लहसुन के साथ इसलिए नहीं डाला, फिर अदरक जल जाता है तो टेस्ट अच्छा नहीं लगता है उसका। और इसके बाद इन सभी को अच्छे से सोटे करने के बाद हम सारी वेजिस इसमें ऐड कर देंगे। सारी वेजिस ऐड करके हम इसे ऐसे ही बस हाई फ्लेम पे थोड़ा सा चला लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें सब्जियों को पकाना नहीं है। फिर मैंने इसमें एक पैकेट मैगी मसाला डाल दिया है। आप जो मसाला पसंद करते हो या पिज़्ज़ा सॉस पसंद करते हो तो इसमें डाल सकते हैं। फिर मैंने इसमें चिली फ्लेक्स ऑर्गेनो डाल दिया है फ्लेवर के लिए थोड़ा सा। और फिर पनीर डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया। स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है। इन सभी को अच्छे से सौटे कर लेना है। इसके बाद ये मैदे का डो मैंने लगा के रखा था। मैदे को कैसे गूँथना है इसकी कई सारी रेसिपीज़ मैंने पहले डाली हैं। मैंने मैदा लिया है दो कप, इसमें वन फोर्थ कप ऑयल डाल दिया है और थोड़ा सा अजवाइन और थोड़ा सा नमक डाल दिया है और एक डो लगा लिया है।
अब हम इसकी बड़ी सी पूड़ी बेल लेंगे या फिर आप छोटी छोटी लोई काट लीजिए जो आपको इजी लगे। और इस तरह से मैंने एक बड़े टिफ़िन से इसकी छोटे छोटे पूड़ियाँ सी काट कर काट ली हैं। अगर आपको बेलना आसान लगता है तो आप बेल लीजिए, जैसा भी आपको इजी लगता है आप बनाइए। पर हमें इस तरीके की पूड़ियाँ बना लेनी है जो ना तो बहुत पतली होंगी और ना ही मोटी होंगी। जैसी नॉर्मल पूड़ी होती है उससे थोड़ी सी हम इसे पतली रखेंगे। पतली होगी ना तो खाने में अच्छी लगेगी। और जो फीलिंग हमने रेडी की थी वो फीलिंग अब हम इसमें फिल कर देंगे। और हाँ, अगर आपको फीलिंग स्पाइसी चाहिए तो आप अपने हिसाब से उसे स्पाइसी कर सकते हैं। लेकिन वाशु को खाना होता है तो मैं किसी भी चीज़ में ज़्यादा मिर्च या लाल मिर्च कुछ भी नहीं ऐड करती हूँ, सिंपल ही रखती हूँ। बाकी हम लोग फिर चटनी में थोड़ा सा मिर्च का जो फ्लेवर होता है ना उसे बढ़ा लेते हैं तो कॉम्बिनेशन अच्छा हो जाता है। तो अगर आप लोगों को थोड़ा सा स्पाइसी चाहिए, आप लोग स्पाइसी खाते हैं तो आप इसमें हरी मिर्च, लाल मिर्च ऐड कर सकते हैं। अब जो हमने फीलिंग बनाई है उसे बीच में रख के फिर हम इसे साइड से पकड़ते हुए इस तरीके से ऊपर एक जैसे हम पोटली बनाते हैं ना, पोटली की तरह से इसे इकट्ठा कर लेंगे। और उसके बाद हमें इसे बीच में से दबा के प्रेस करना है जिससे कि बिल्कुल भी स्पेस ना हो, क्योंकि अगर स्पेस होगा ना तो उससे क्या होगा, जो ऑयल है जब हम फ्राई करेंगे सारा अंदर भर जाएगा तो बिल्कुल खाने में अच्छा भी नहीं लगेगा और अनहेल्दी भी हो जाएगा। तो ये समोसे बनाते समय आपको ये बिल्कुल ध्यान से देना है कि बीच में थोड़ा सा हमें फिंगर के हेल्प से प्रेस करते रहना है अच्छे से, थोड़ा सा दबा के, जिससे कि बीच में बिल्कुल स्पेस ना बचे ऑयल जाने के लिए, अच्छे से जो मैदा है वो चिपक जाए और ऊपर से हमें हल्का सा खोल देना है इसे, तो देखने में काफ़ी सुंदर लगता है। तो इस तरीके से मैंने सभी पोटलियों को बना के रेडी कर लिया है। देखिए कितनी सुंदर लग रही है। अब इसको पोटली को बांधने के लिए वैसे तो जो प्याज़ा होता है ना, इस उसे हल्का सा गर्म ऑयल में डाल के और उसकी पतली पतली लंबी लंबी धागे की तरह उसे काट के हम इसे इसके ऊपर लपेट देते हैं फ्राई करने के बाद।
पर इस समय घर में प्याज़ा नहीं था तो मैंने इन्हीं को लम, जो मैदा का डो है इसी को इस तरीके से डोरी जैसा बना लिया है और इसके ऊपर बाँध दिया है। देखिए कितनी सुंदर, कितनी प्यारी पोटली बन गई है। अब कढ़ाई में मैंने रिफाइंड ऑयल डाल दिया है गर्म होने के लिए। इसे हाई फ्लेम पे पहले गर्म कर लेना है। इसके बाद जब हम सारी पोटलीज़ को इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे ना, उसके बाद हमें फ्लेम को लो कर देना है। थोड़ी देर लो फ्लेम पे भी फ्राई करना है और इसके बाद मीडियम टू लो फ्लेम करके फ्राई करना है, जिससे अंदर तक अच्छे से पक जाए। अंदर कलर तो नहीं चेंज होगा लेकिन क्रिस्पी हो जाएगा, खाने में टेस्ट आ जाएगा, कच्चापन चला जाएगा इसका। तो इसलिए हमें पहले हाई फ्लेम करनी है, फिर फ्लेम को लो कर देना है, फिर मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें इसे अच्छे से क्रिस्पी होने तक उलट पुलट के इस तरीके से पका लेना है। बस ध्यान रखना है कि ये टूटने ना पाए और बीच में से फटने ना पाए, नहीं तो ऑयल जब भर जाएगा तो सारे पोटली जो ऑयल वाली होंगी ना वो बिल्कुल ख़राब हो जाएँगी। तो इस तरीके से मैंने सभी को करीब इस प्रोसेस में मुझे फ्राई करने में करीब आठ से दस मिनट लगा है और इसे फ्राई करके हम सब निकाल लेंगे। इसी तरीके से हम सभी को बना लेंगे और ये हमारे पोटली वाले समोसे बन के रेडी हो गए हैं। अब हम इसे चटनी के साथ मैंने सिर्फ नॉर्मल टमाटर, लहसुन और अदरक, नमक डाल और लाल मिर्च डाल के चटनी पीसी है। तो आप नॉर्मल जो भी चटनी आपको पसंद है उसके साथ इसे सर्व कीजिए। मीठी चटनी पसंद है तो मीठे के साथ सर्व कीजिए। और कितने सुंदर, कितने प्यारे हमारे पोटली वाले समोसे बन के रेडी हो गए हैं। तो अगर आप सभी को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और जय माता दी।